वेल्टेटिया को आपके साथ डिसक्स करने वाले हूं किस तरसे हम सोईल के दुवारा जो माइक्रोर्गिनिसम से इसलेट करते हैं तो बैक्टिया को आइसलेट करने वाले हैं किकि उसके लिए अपने प्रिपेर करा है न्यूटें टगार मेडिया न्यूटें अगार मेडिया जो है वो लेडी में बता चुके किस तरसे पेप्रियर होता है कितना क्या डलना होता है उसमें वो सब मैं डिसक्स कर चुकी हूँ वीडियो आपको रिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएंगी ठीक है वेडियो जो अब बेश तक रया कर लेजें किस तरसे यह जो होने वाला है सबसे पहले आपको जाए प्रिकर रिस्परियर करें हैं तो सबसे पहले सबसेफंब को सबसेशने में बच्छी डियायाय करो.. ने जमने रेची के तुन के जबेगे रेची रिखुआ को excit Media hour अपर इतादे ने चान ने सबसेट चाम पोरी यह ते ने साथ से सबसेची करने cał concrete कि एक्सपरिमेंट को किस तरह से इक्सपरिमेंट को किया जाता है हलो अब्रिवन विलकम बेक टो माइ यूटूब चैनल सैन्य लर्निंग क्लासे मैं हूँ आपके एडुकेटर नहीं है सैनी तो सबसे पहले में आपके साथ requirement share करने वाले हुए किस तरह से हम soil से isolation करते हैं microorganisms का, तो उसके लिए सबसे पहले हमेश आईए soil sample, media, test tubes, dilution बनाने के लिए test tube stand, जिसमें आप test tube रखेंगे, measuring cylinder, कुछ battery plates, कुछ hieri और कुछ हमारी वहाँ पर रखे विए सबसे पहले हैं और आपको पाइपेश चाहिए होंगी 0.1 ml और 1 ml दोनों के लिए तो सबसे पहले मैं आपको यह पता होना चाहिए कि आपको कौन सा method यूज करना है आइसोलेशन के लिए ठीक है या तो पोर प्लेटिंग कर सकते हैं या फिर हम इस प्लेटिंग कर सकते हैं तो हम शुरू करने वाले हैं आज इस प्लेटिंग से की इस प्लेटिंग के तुरू हम किस तरह से करते हैं सबसे पहले मैं प्लेट से यार कर देती हूं जिससे हम डारेक्टली फिर उन पर स्प्रेड कर सकें तो इसके लिए सबसे पहले मुझे बर्नर रोन करना होगा और यहां से जो यह मेडिया है इसको आपको पोर करना होगा करते हैं जो आपको अच्छी अच्छी जो पहले इसका जो माउथ हो इस्ट्रेयल कर लें अच्छी जे और उसके बाद आप जो प्लेट से पूर करके रख रहे हैं जितनी फी प्लेट से आख यूज करे हूँ तो मैं जो है वो बार-बार आपको इस तरह से हम करते हैं जो तीनों प्लेट जो है मैंने मीडिया पोर करके और माउथ जो है स्टेल करके अब में इस मीडिया को एक साय रख दूंगे उन प्लेट को भी एक साय रख दूंगी ठीक है जितना आप अपने लैमिनार एरफ्लो को क्लीन र चेशें अब यह जो प्लेट से मैं पीछे की तरफ सरकात हुए ठीक है अब मुझे बनाने है डाल्यूशन तो डाल्यूशन बनाने के लिए मुझे क्या करने होंगी मैंने अभी डाल्यूशन के लिए six tubes ली तो सबसे पहले मुझे क्या करना होगा जो पहले ट्यूब है उसक स्टीन्टीजंगे में और उसको कि इसी तरह से आप हर एक ट्यूब के अंदर डालते जाएंगे है कि इसी तरह से मैंने त्यूब के इनदर जो है और एड़ी इनमें फिल कर रखा है अब इसके बाद मैं आपको इस टोक सोलुशन चाहिए होती है जैं सहीं हमारे लेंड़ है वण ग्राम ग्राम मैंने ले रख खह एॉडएड अब मैं क्या करूंगी जो यह हमारी पहले जी है। इसको में जेंगे मिक्स कर दो ये व्क यह देखें जैसे हम वोर्टेक्स में करते हैं अगर आपके पास वोर्टेक्स है तो बहुत अच्य बात है आप से आप स्छी कर सकते लेकिन अगर आपके पास नहीं है तो आप इस तरह से उसको mix करते वह पूरी जो soil है उसको properly mix करके stock solution जो त्यार कर सकते हैं यह हमारा एमेल जो है ट्रांसफर करना है डालूशन बनाने का तरीका ओलडी में आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी यहाँ पर ध्यान लखे कि आपको जो ट्यूब है उन पर मार्क कर लेना है तो जो पहले ट्यूब होती है कि जा आपने स्टॉक बनाया है उस पर आप उन नंबर डालेंगे ठीके उसकी जेक्स तो मुअले ट्यूब है उसका इस ततरह से अम क्या कर लेंगे हर एक क्या और मार्क करके रख्लेंगे अब हम क्या करेंगे विद्धी एल्फ वो Piper पाइपट की हेल्प से, Piper की हेल्प से वाँ मुछन इन ट्रांसफर करने वाले हैं, 1群 मैं जो लूँगी, फॉस्ट वाले कि स्टोक सोल्फिशन का 1群 म.ल जो तरह की तरह से लेना है मुझे properly mix करते हुए इस तरह से आपको mix करना है फिर आपको 1 ml लेना है और next tube जो है उसके अंदर transfer कर देना है इसी में और इसको अच्छे से mix करना है यह देख रहे होंगे आप फिर ऐसी इसमें से 1 ml लेना है और next tube के अंदर उसको मिला करके mix कर देना है इसी तरह से हम क्या करेंगे सभी dilutions को बना करके तयार कर लेंगे तो अभी मैं dilutions बना लेती हूँ फिर उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ कि किस तरह से हम spread plate method से use करते हैं isolation करते हैं सभी मैंने same method से जो है वो सभी dilutions बना करके तयार कर रहे होंगे यहां पर आप देख भी रहे होंगे ठीके सभी जो dilutions है वो बना करके तयार हो गए हैं हमारे अब मुझे यह जो dilutions है वो मैं जो method यूज करने वाली हूँ वो है spread plate method ठीके यहां पर अगर आपको कुछ भी जो surface है अगर उस पर थोड़ा बहुत समान अगर गिर भी गया है ठीके कुछ भी होगे तो आप उसको clean ज़रूर करके रखें क्योंकि अगर clean ना किया गया तो contamination के chances बढ़ जाते हैं surface हमेशा जो होनी चाहिए वो आपकी clean होनी चाहिए अब जो मैंने प्लेट्स तयार की थी प्लेटिंग के लिए और मैं वह देख लेते हूं कि वह जो बेस है हमारा solid base है वो तयार हो चुका है नहीं हो चुका है जैसे कि आप यहां पे देख रहे होंगे यह देखिए ठीक है यह जो हो गई है वो ड्राइ हो गई है यानि कि solid base हो बुन करके तयार हो गया है तो यह जो पहली प्लेट है इस पर मार्क कर लेते हैं कि यह first plate है इस पर मैं stock solution डालने वाली हूं फिर इसी तरह से second 3rd ठीक है और 4th and 5th पांच प्लेट में लगाने वाली हूं 4th and 5th इन सबी पे मैं क्या कर लूँगी marking कर लूँगी 4th and 5th ओके इन सबी plates पे आपको क्या कर लेनी है marking कर लेनी है उसकी साथ साथ यहां पे date भी लिख देनी है कि आप कि इस date में जो है यह experiment perform कर रहे हैं मालो आज अगर है second feb ठीक है तो आपको क्या लिखनी है date लिख देनी है इस तरह से आप date जो है mark ज़रूर करके रखे क्योंकि आपको experiment पता होना चाहिए कि आपने कब किया है date mark करनी है आपको plate का number mark करना यानि कि कौन से डालूशन आप उसके अंदर डालने वाले हैं तो चलिए अभी मैं आपको दिखा देती हूं इस तरह से हम dilution के थुरू यानि कि आपका soil sample जो आपने लिया है उसके थुरू हम isolation करते हैं तो उसके लिए हमें requirement चाहिए होंगी spreader चाहिए होगा plate चाहिए होगी ठीक है pipe it चाहिए और कुछ tips चाहिए बेसिकली spell painting method के लिए आपको जो pipe it चाहिए होती है वो चाहिए होती है 0.1 ml की अब मुझे क्या करना है 0.1 ml लेना है इसमें से यानि कि जो आपका dilution है अब मालो first plate है तो मैं क्या करूंगी 0.1 ml लोंगी किसमें से आपकी first वाली test tube से इसको properly mix करके आपको लेना है ओके 0.1 ml में लेने वाले हैं आफ्टर देट हम क्या करेंगे इसके उपर इसको drop by drop spread कर देंगे और इसको फिर जो discarding boxes के अंदर eject कर देंगे ओके अब with the help of spreader अब spreader जो है वो मुझे क्या करना है सबसे पहले उसको sterile करना है properly इस तरह से ओके फिर इसको हलका से ठंडा घंडा है और फिर यह जो plate है यह plate आपको जिखरी होगी इस plate में हलके से अब हम क्या करेंगे इसको अच्छे से इस्प्रेड कर देंगे ठीक है इस तरह से हमें बहुत ही धीरे-धीरे जो है वो प्रेड करना अच्छे से और फिर यह plate है उसको बंद करके रख देने एक साइड में और इसका जो माउथ है फिर से clean कर लेना इसी तरह से हम क्या करेंगे अब सेकिंड और थर्ड प्लेट भी अपनी बनाने वाले हैं टोटल में जो प्लेट्स है वह पांच बना लेंवाली हुए आपके पाफ़ जितनी डालैंस रिशंस सारा बनती सेली यह सकेellen ear अगर अपने चनी प्लेट्स उप्लेट्स गेंगे साथ लिएतो साथ बनाएंगे अभल इसे यह को इत्फ प्रोसेजर में रहें और यह और अब हम लेंगे second, इसको भी हमें अच्छे से mix कर लेना है, और इसमें से 0.1 ml लेना है, और इसको spread कर देना है, ठीकिए? और फिर with the help of spreader, spreader को अब आप क्या करोगे, इसका mouth जो हिस्टेराल करोगे, और फिर से बहुत हलकी हाथों से आपको पूरी में spread कर देना, ठीकिए? अब यही सेम procedure जो होगा, वो हम सभी जो plates हैं, हमारे इतनी बनाने वाले हैं, उन सभी के लिए follow करने वाले हैं. अब जो सभी plates हैं, वो हमारे तयार हो गई है, ठीकिए? अब हमें इसे incubator में रखना है, 37 degree Celsius temperature पर, तो चलिए, अब मिलते हैं, incubator room में, अब हम incubator में आ गई हैं, ठीकिए? यानिके, इनक्यूबेटर रूम में आ गई हैं, अब हम जो plates हैं, वो अपनी यहां पे place कर देंगे. इस तरह से हम inverted position में सभी plates को रख देंगे, अब हमारे सभी plates जो हैं, वो यहां पे रख दी है, मैंने, अब मैं इसको बंद कर दूँगी, अब यहां पे temperature change देखेंगे कि कितना है, बिल्कुल सभी temperature है, 37 degree Celsius, ठीकिए? इसी temperature पर हमें इने 24 to 48 hours अपनी जो plate है, उनको चेक करना है, कि आपके जो growth है, वो किस तरह की आई है? आपके कि आपके घूटाखेंगी जो equivalवि कि भापके दूस्पैसंघरा, झाई है कि झापके करेंगे मैं दूस्पैसंटोंद कि का आपके झाल मैं इसी दूआजरा कि गलीप नहां झाल तक दुमएश्योंद उ восп पो, घब मैं दूच्पट, पज़ोंद दिते हमें, इसमें